गुद आफ्टनून एन ओम शांती गुद आफ्टनून थक तो नहीं कई सुनते हुए किसी ने बहुत सुन्दर कहा है कि बहुत गजब का नजारा है इस अजीब सी दुनिया का लोग सब कुछ बटोरने में लगे हैं खाली हाथ जाने के लिए कई बारी मैं भी सोचता रहता हूं कि हम भाग रहे हैं हर कोई व्यक्ति रेस में भाग रहा है एक बड़ी मज़ेदार बात मुझे ध्यान में आती है कि एक यंग डानमिक लड़का था उसको चाहिए था कि मेरे को सब कुछ मिल जाए जिन्दगी के अंदर तो बहुत तपस्या उसने की तो उसके सामने देवता प्रकट हुए और उसे बोला कि बेटा मैं तुम्हें चार मुम्बतियां देता हुँ ऐसा करना कि अगर तुम्हें कोई इच्छा हो तो अपनी इच्छा पहली पूर्ण करने के लिए पूर्व दिशा में जाना, जहाँ वो मुम्बत्ती बुझ जहे, वहाँ खुदाई करना, तुम्हें जो चाहिए वो तुम्हें मिलेगा, अगर तुम्हें सैटिस्फेक्शन ना हो, तो पश्चिम दिशा में दाना, वहाँ दूसरी मुम्बत्ती बुझे, तो वहाँ खुदा वहां मुम्बती बुजी और उसने खुदाई की तो वहां उसे पैकेट्स खूप सारे थैलियां जो है वो अशर्फियों की मिली वो उसने का वाह मेरे तो पूरा जन्म मेरे कई जन्म इसके अंदर सुकारत लग जाएंगे मेरा तो जीवन बन गया मेरे लिए इतना बहुत है वहां खुदाई की तो उसे टंस खूप सारा पैसा धन दौलात उसे अपार मिली उसने उसको भी अपने बुलक काट के अंदर भर लिया फिर उसने का अब बहुत हुआ अब मैं अपने घर जाता हूं अब मुझे और की जरूवत नहीं घर पहुंच नहीं वाला था कि उसके खुदाई की तो उसे बरतन सोने के खूब चांदी सोना उसे अपार मिला उसने का अब बहुत हुआ अब तो मेरी सातों पुष्टे मेरे बच्चे उनके भी बच्चे सब लोग उनके लिए अब इनफ है अब मुझे किसी चीज की आवशकता नहीं है जब वो घर पहुंच तो उसके मन ने फिर आखरी बार उसे अंदर से कोतलता लाये और बोला कि जरत दक्षिन дusha में भी जा के देख लो उसके मन ने कहा है कि दक्षिन दिशा कहा ता मत कुछ मिलेगा तो देखा एक व्यक्ति जो है वो चक्की पीस रहा था पसीने में तर था तो उसने पूछा कि भाईया यहाँ पर क्या है तो उसने कहा कि मैं तुमारा ही इंजार कर रहा था किसी ने कहा था कि तुमसे भी कोई लोभी व्यक्ति आएगा तो वो तुमको आकर इस दुनिया से इस जगे से आजाद करेगा अच्छा ताली क्यों बजाई कहीं ऐसी चक्की हम लोग तो नहीं पीशते रहते हाँ समय नहीं मिलता है टाइम नहीं मिलता है हर व्यक्ति भाग रहा है दोड रहा है और इसी भाग दोड के अंदर कहीं ना कहीं मैं अपने आप से connection छोड़ देता हूँ और फिर साल में हमें एक retreat का ध्यान आता है कि चलो हम सुने कुछ अच्छी बात अपने कहां पर धारन करें? कहां पर धारन करें? मन पर धारन करें ताकि हमारे जीवन को थोड़ा सा सुकून हमारे जीवन को थोड़ी सी शांती मिले आप लोगों ने यहां पर कल से आए हुआ है अपने मन को देखा? मन को लाए हैं साथ में? मन को अपने काम पर छोड़ कर आए हैं? बताइए मन को लाए हैं ना? तो अपने मन के अंदर जाकर देखें एक भरी? चलेंगे मेरे साथ कौन-कौन नहीं चलेगा कौन-कौन चलेगा सब लोग चलेंगे अच्छा एक बात बताईए इस फोटो को देखते हैं इस फोटो को देखकर और अपने मन को compare करें तो कुछ similarity लगती है नहीं लगती क्या-क्या लगता है आपके मन में बताईए disorganized disorganized कुछ ढूनेंगे इसके अंदर तो मिलेगा समान सब कुछ है जो भी आप चाहें आपके पास सब कुछ है लेकिन इस कमरे में अगर आप कुछ ढूनना चाहें तो आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा आज यह नहीं बताईए हाँ यह नहीं तो इस मन को organize तो करना पड़ेगा ना कल से हम मन की unique powers को experience कर रहे हैं उसकी शक्तियों के बारे में जान रहे हैं लेकिन आज हम उस power को यहाँ पर experience करेंगे with scientific evidence कि क्यों यह मन मेरे पूरे destiny को मेरे lifestyle को control करने की शमता रखता है आज आप देखो आज हम एक ऐसे संसार में जी रहे हैं where changes can be sudden आज सुन रहे थे ना first session के अंदर आप morning के अंदर कि आज यहाँ पर है कल कोई व्यक्ति कहाँ पर बैठ जाए एक second के अंदर हमको पता नहीं लगता है are we prepared क्या हमारा मन ऐसे real world के लिए real world circumstances के लिए prepared है या हमारा मन उलज जाता है किस रास्ते हम जाए कहाँ पर जाए हमको पता नहीं लगता है उस समय हम कहते हैं आज मन बहुत confused है मन बहुत दुखी है हम समझ नहीं पा रहे कि हमारे देश हमारी दुनिया हमारा संसार या मेरी लाइफ किस तरफ जा रही है everything that is happening outside उसका decision उसका first impression कहाँ पर होता है कहाँ पर होता है बताइए आपने जब सोचा कि मुझे मौंट अबू जाना है तो उसका first thought कहाँ पर आया था आपके मन के अंदर आया था अगर आपका मन कहता कि हाँ जाना है फिर कल कहता नहीं जाना फिर परसो कहता है फिर जाना है फिर अगले कहता फिर नहीं जाना तो पहुँच पाते हैं नहीं पहुँच पाते हैं याँपे डील करने की शक्ती रखता है आज एक्जामेन करेंगे हैं उसको हमारी जिंदगी का दूसरा सच हमारे जीवन के अंदर धन है, दौलत है जब नोट बंदी हुई, डी मॉनिटाइजेशन हुई सब के पास लाखो करोडो रुपिया बैंक के अंदर रहा होगा लेकिन उस बैंक में से निकालने की हिम्मत किसी के पास थी या नहीं, बताइए नहीं थी जीवन में ऐसी परिस्थितिया भी आ सकती है कि सब कुछ हमारे पास है, हमारे बैंक में हमारे पास back balance है लेकिन उस बैंक तक जाने के लिए हमारे पास मार्ग या हमारे पास permission नहीं है उस धन और दौलत को तो हम पूरे दिन अपने account में इखटा करते रहते हैं लेकिन कभी हमने अपने मन के bank balance को देखा मन के bank balance को देखा या नहीं देखा बताए मन के bank balance के अंदर जो हमारा karma bank है bank of karma उसकी तरफ हमने ध्यान दिया पूरे दिन हम अपने जीवन में समान लेते रहते हैं और समान और चीजें और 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 करते रहते हैं कि मेरे पास सब कुछ हा जाए मेरे comfort के लिए लेकिन अगर आज मेरे पास कुछ भी ना हो क्या फिर भी मेरे मन के अंदर इतनी शक्ती है कि वो खुश रह सकता है उस परिस्तिती के अंदर भी अपना state of mind हम बहुत balance रखें बिमारी आए तो भी खुश बिमारी ना हो तो भी हमारा state of balance बिल्कुल state of mind बहुत balance रहे हमारे professional level में हमें success मिले तो भी हम खुश है अगर उचा नीचा state of mind आए तो क्या मेरा मन इतना powerful है कि मन फिर भी balance रहे क्या मैं अपने अंदर इतनी शक्ती रखता हूं वो शक्ती आज हम examine करेंगे वो कहीं बाहर नहीं है किसी और किसी व्यक्ती के अंदर शमता नहीं है कि वो आपको दे सकता है लेकिन उसको generate करने के लिए आपको किसको responsibility लेनी पड़ेगी मुझे लेनी पड़ेगी या आपको स्वयम लेनी पड़ेगी बताएए स्वयम लेनी पड़ेगी nobody else is going to do it for you आपके अंदर ही इतनी शक्ती है कि आप अपने मन के संकल्पों के द्वारा अपनी destiny यहाँ पर इसी शन script कर सकते हैं you have the power to write whatever you want to write एक राजा के दरबार के अंदर राजा बहुत विद्वान था एक राजा ने कहा कि मैं देखू मेरे दरबार में इतने विदूशक हैं इतने महान समझधार लोग हैं मैं उनसे पूछता हूँ कि सबसे समझधार व्यक्ती कौन है जो मेरे प्रशन का उत्तर देगा तो उसने क्या किया कि एक छोटे से कीड़े को लेकर अपनी मुठी के अंदर ऐसे रख लिया और मुठी में रखकर ऐसे बूला कि जो भी इस व्यक्ती दरबार के अंदर है जो उत्तर देगा कि एक कीड़ा मरा हुआ है या जिन्दा है वो दरबार का सर्वश्रेष्ट विदूशक या विदूशक या विदूआन कहलाएगा तो सब लोग सोचने लगे तो एक व्यक्ती उठकर आगे आया बुड़ा व्यक्ती था उसके पास आकर बोला कि महराज मैं बताता हूं तो महराज ने कहा बताओ आप बताओ तो उसने कहा कि महराज ये कीड़ा मरा हुआ है या जिन्दा है या आपके अपने हाथ के अंदर है यदि आप चाहें तो ये मर भी सकता है यदि आप चाहें तो ये जीविद भी रह सकता है तो राजा बहुत खुश हुआ उसने कहा आपने बिलकुल सही उतर दिया क्योंकि आज हमारे जीवन की डेस्टिनी हमारे जीवन की destiny किसी और व्यक्ति के हाथ में है या हमारे हाथ में है बताइए हमारे हाथ में है we have the power to script our destiny and our success लेकिन हम लोग क्या करते हैं हम लोग कभी जोटशी के पास जाएंगे किसी व्यक्ति महराज के पास जाएंगे कोई अंगूटी पहनेगा कोई अपने आपको decorate करेगा अलग अलग प्रकार के हम लोग तंत्र मंत्र की सहाइता हम लोग लेते रहते हैं लेकिन आज हम इस चीज़ को examine करेंगे कि as doctors, as human beings क्या मेरे मन के अंदर इतनी शक्ति है क्या मेरे पास आज इतनी scientific evidence है कि मैं अपनी soul power और mind power के द्वारा अपनी destiny को खुद create कर सकता हूँ तो करना चाहेंगे और नहीं करना चाहेंगे बताइए तो आपको उत्तर भी देना पड़ेगा और आपको participate भी करना पड़ेगा कुछ-कुछ simple exercise हम अगले कुछ शनों के अंदर करेंगे पहले सत्र के अंदर हम examine करेंगे कि what are the beautiful and scientifically proven powers of mind मेरे मन के अंदर ऐसी क्या-क्या शक्तियां है जिनको मैं कहीं पर भी बैठे use कर सकता हूँ और दूसरे पार्ट में अगर समय बचा तो हम examine करेंगे कि scientifically हमारे पास क्या evidence है कि हमारा मन का यथार्थ परिचय क्या है तो चलते हैं हम एक बहुत सुन्दर soul science या science of mind, body and medicine की तरफ आप देखें कि yoga is nothing but we must understand that in is the way out हम लोगों को yoga कहीं बाहर नहीं लगाना है हम लोग जब अपने मन की गहराईयों के अंदर जाते हैं अपनी आत्मा की पहचान को अपने सामने प्रकट करके समझ कर उसको सामने रखते हैं और फिर हम बाहर उस energy को reflect करते हैं वो यथार्थ योग कहराता है the first and the most beautiful and powerful power of mind is the power to experience we can create any experience in our life that we want any experience जो हम अनुभव करना चाहते हैं वो हम अपने जीवन के अंदर अनुभव create कर सकते हैं चलो examine करते हैं let us create a situation सभी लोग उत्तर करेंगे एक-एक करके उत्तर देंगे आप शाम को घर के अंदर बैठे हूँ हैं wife wait कर रही है husband को office से normally 5 बजे time से आ जाना चाहिए उस दिन किसी कारण 6 बज गए 7 बज गए आप phone लगा रहे है phone नहीं लग रहा not reachable जा रहा है पहले ring जा रही थी उसके बाद not reachable जा रहा है जब आप बैटे है air condition room के अंदर आपका favorite television serial सामने चल रहा है आपके मन के अंदर किस प्रकार के thoughts emerge होंगे जब आपके husband जो normally 5 बजे आ जाते हैं वो साड़े साथ आठ बजे तक नहीं आये है कैसे thoughts से मर्ज होंगे बताइए worry चिंता होगी या नहीं होगी worry होगी या नहीं होगी tension आएगी कभी ऐसा thought भी आ सकता है कहीं कुछ हो ना गया हो होगा या नहीं होगा होगा और आदा घंटा लेट हो गया message कोई भी नहीं आया है साड़े आठ बज गए थंड़ा atmosphere है ऐसा हो सकता है कि आपको पसीना भी आने लगे हो सकता है या नहीं हो सकता हो सकता है आपकी favorite dish आपके घर में cook ने prepare करके आपके सामने रग दी खाने का मन करेगा या नहीं करेगा नहीं करेगा fear की feeling आएगी या नहीं fear की feeling आएगी आपके मन के पास एक choice थी choice थी या नहीं थी आपने किस प्रकार की feeling को choose किया normally create करना डर को आपके मन के अंदर से naturally naturally है हमारा answer आएगा natural है ना ऐसी feeling आएगी तो मेरे को डरी लगेगा natural है कि मेरा mind ये सोचेगा कि कहीं कुछ हो ना गया हो क्या ऐसा natural नहीं हो सकता था कि आज हो सकता है उन्होंने बोला था कोई meeting है meeting late चली हो हो सकता है mobile charging पर था लेकिन charging बंद हो गई हो लेकिन mind ने naturally choose किया कि मैं naturally negative सोचूंगा मैंने feeling of fear, feeling of worst possible calamity मैंने create कर ली और create करके उसको मैंने experience भी करना चालू कर दिया agreed or not, बताईए agreed the power to create an experience by your mind थंडे atmosphere में बैठे है temperature, air condition room के अंदर 18 degree है 16 degree है लेकिन माथे पर क्या आ रहा है? माथे पर क्या आ रहा है? पसीना आ रहा है पसीना आ रहा है माथे पर normally heat के अंदर पसीना आना चाहिए लेकिन मेरे माथे पर पसीना आ जाता है the power of mind हम ऐसा experience create कर लेते हैं अपने mind के द्वारा कि हम उस चीज़ को अपनी life में experience करने लग जाते हैं हमारे पास choice थी आपके husband 9 बजे enter किये 9 बजे जैसे ही घंटी बजी आपके मन के अंदर से एक तरह relief आया चलो ठीक है लेकिन जब दर्वाजा खोलेंगे तो हमारा behavior कैसा होगा कैसे welcome करेंगे हाँ आये welcome हाँ कैसे करेंगे आपके लिए खाना तयार रखा या गुस्सा निकालेंगे normally कैसे करेंगे बताए एक दम गुस्सा अंदर यहाँ पर जो भरा हुआ था वो एक second में या तो कुछ नहीं बोलेंगे अंदर जाएंगे उसके बाद एक दम ब्ला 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 हम लोग ब्लास्ट कर देंगे दूसरी व्यक्ति की बात सुनने की हमने कोशिश भी नहीं की ऐसा हो जाता है हमारा mind complete situation को create भी कर सकता है उसको transform भी कर सकता है और उसको modify भी कर सकता है choice किस की थी choice किस की थी बताइए situation हुआ कुछ भी नहीं था nothing is happened बच्चा लेट हो जाता है आधा पॉना गंटा एक गंटा टुशन से लेट हो गया mother worst possible scenario parents worst possible scenario create कर लेते हैं worst possible scenario बच्चा तो pass हो गा ही नहीं बच्चा पढ़ेगा ही नहीं मेरा experience कहता है यह बिल्कुल नहीं पढ़ने वाला इसका ध्यान ही नहीं है हमने experience कर लिया कैसी energy transform हम उसको transfer कर रहे है positive या negative बताइए negative जब इधर से हम negative energy भेज रहे हैं तो दूसरी तरफ किस तरह की energy receive होगी negative उसका पढ़ने में ध्यान भी होगा वो कोशिश भी करेगा संकल्प करने के लिए वो कोशिश को possible तरीके से translate नहीं कर पाएगा हम भूल जाते हैं कि as human beings we have the power to create whatever we can and that is why it is said that what we think we become हम जैसा सोचते जाएंगे वैसा हम बनते जाएंगे लोग सोचते हैं कि हम लोगों के लिए तो यह situation सोचना या यह create करना normal है परसों किसी ने पूछा कि मेरे लिए गुसा करना normal है इस situation के अंदर ऐसा सोचना मेरे लिए normal है ऐसा क्यों है तो मैंने कहा कि आप रोज ही ऐसी situation के अंदर कैसे thoughts create करते हैं उन्होंने का ऐसे ही करते हैं तो मैंने का अब केवल 10 days के लिए आप अपने thoughts को क्या करें change कर दीजे होगा नहीं positive ही होगा बढ़िया ही होगा meeting है successfully meeting रहेगी case करने जा रहे हैं patient को treat करने जा रहे हैं ये patient heal ही होगा और जैसा मैं सोचता जाऊंगा या सोचती जाऊंगी उसी प्रकार की energy हम लोग बहार radiate करते जाते हैं that is why somebody has very nicely said कि अगर हमको बहार transformation लानी है अगर हमको बहार transformation लानी है तो सबसे पहले transformation कहां पे लाना पड़ेगा बताइए अपने mind के अंदर लाना पड़ेगा तो पहली power यहां से सब लेकर जाएंगे पहला homework सबी करेंगे homework yes or no बताओ सबी करेंगे तीन दिन के लिए homework यहां से आज Saturday, कल Sunday और Monday तीनों दिन हम लोग अपने लिए कैसा experience क्रेट करेंगे positive या negative बताइए negative situation भी हो उसको positive में बदलने की शमता हमारे mind के पास है जिस मन के अंदर इतनी शक्ती है कि वो थंडे atmosphere के अंदर आपके बाथे पर पसी ने ला सकता है वो क्या नहीं कर सकता सब कुछ create कर सकता है क्यों? क्योंकि जैसे thought energy यां से radiate होती है वो बाहर experience create करने लगती है तो power to create an experience this is what we have in our mind दूसरी बहुत सुन्दर power जो scientifically proven power है power to create whatever we can जो हम रचना चाहते हैं वो हम अपने जीवन में रच सकते हैं बहुत सुन्दर experiment आपके सामने रडेट करता हूं आज से करीब 8 साल पहले NBA का आपने नाम सुना होगा जो basketball का US का बहुत बड़ा group है उन्होंने क्या किया scientist के साथ और meditators के साथ तीन अच्छे basketball players के group बनाए उन basketball players को उन्होंने तीन groups में divide किया पहले group के अंदर उन्होंने उनको 20 minute actual session दिया जिसमें वो लोग practice करते थे दूसरे group के अंदर जो 10 उन्होंने लिए उन्होंने कहा कि आपको practice नहीं करने लेकिन room के अंदर 10 minutes silence के अंदर meditation के अंदर बैठ कर आपको इतनी strong visualization create करनी है कि जो जो exercises और जो जो activities आप बाहर करेंगे वो आप मन के अंदर regularly करेंगे कि हाँ मैं इस तरीके से practice कर रहा हूँ मैं इस तरीके से कर रहा हूँ और coach उनके mind को लगातार training देता गया और तीसरे group के अंदर उन्होंने उनको कुछ भी नहीं कराया उनको silently visualize करा के बिठा दिया उनको कुछ भी नहीं करने के लिए जब उनको examine किया गया after two weeks only two weeks उनको practical performance लाने के लिए बाहर देखा गया तो there was a market and almost similar improvement you would be surprised almost similar improvement in first and second group in first and second group यानि जो लोग actual practice कर रहे थे और जो लोग केवल अपनी mind power के द्वारा visualize कर रहे थे कि मैं कर रहा हूँ और वही चीज़ उनको कराई जा रही थी mind power द्वारा उनके game के अंदर उतना ही improvement आया what is this? what is this? this is the power of mind आप किसी व्यक्ति को दवाई दे लेकिन उसके साथ आप उसके मन को भी लगातार energy दे कि yes you can आप improve कर रहे हैं you are getting better तो automatically improvement आता जाएगा this is the power the most beautiful power of our mind that whatever we want to create outside must first be created in our mind अगर मैं अपने जीवन में खुशी experience करना चाहता हूँ तो उस खुशी को कहाँ पर create करना पड़ेगा पहले बताईए mind पर करना पड़ेगा मैं क्या करूँ मेरे घर वाले कोशी नहीं रहते हैं मैं क्या करूँ वो खुश नहीं रहता है मैं कोशिश करता हूँ आरे नहीं आप negative दीजिये ही मत भोजन भी जब बनाते हैं आकल देखा है कि माता है करे बारी बोजन बनाएगी मैं भोजन बना रही है यह तो खाए गए नहीं खाना है मेरा बच्चा खाना ही नहीं खाता है वो यह नहीं करता हूँ वो बाहर रिडियेट कर रही है एक्स्ट्रीम पावर्फुल फोर्स के साथ वो सारी एनरजी रिडियेट करके वो औरा क्रियेट कर देती है तो आज अगर हम लोग यह हीलिंग पावर मनाते हैं यह एनरजी निकालते हैं कि यह चीज होगी this has to happen a positive energy हम create करते हैं our mind has so much power our soul has so much power that it can actually make it happen it can actually make it happen try this इसको experience करके देखिए कि मुझे यह कारे करना ही है जब मैं कोई complex surgery करने जाता हूँ या अगर हम कोई complex case करने जाते हैं तो मैं अपने mind को लगातार बोलता रहूँ कि मैं नहीं कर पाऊंगा मेर से नहीं होगा मेर से नहीं होगा is this the right mindset I will never be able to do it if I accept the challenge तो परमात्मा कहता है कि मैं तेरको energy भी देता हूँ जब तू challenge को accept करता है अपने mind के अंदर से इतनी positive energy अपने अंदर रख लेता है तो destiny आपके अंदर इतनी energy script कर देती है आप अपनी success को swam script कर देते है no outer person is responsible your mind itself can script its success दूसरी exercise जो हम लोग करेंगे कि आज के बाद कोई भी meeting के लिए जा रहे हो कोई भी patient को cure करने जा रहे हो serious से serious patient भी हो ठीक नहीं होगा meeting unsuccessful रहेगी यह हो इनहीं सकता यह feasible नहीं है ऐसी energy निकालनी चाहिए यह success is my birthright मैं अपने mind में success की stamp लगा के जा रहा हूँ बताए क्या करना चाहिए success सभी लोग करेंगे आगे और पीछे बैटे हुए बताए everybody should do it everybody अगर हम अपने mind को यह energy नहीं देंगे तो हमारा mind कभी भी transform नहीं हो पाएगा it can never happen हम केवल सुनते रहेंगे लेकिन परमात्मा कहता है कि सुनना जाज़ा जरूरी है सुन तो हम कल से रहे हैं सुनना जादा जरूरी है या बनना जादा जरूरी है बताएए सुन कर और बन कर अगर हम उसको experience कर लेते हैं तो हमारे पास अनुभव की शक्ती भी आजाती है तो यहाँ पर सुनना भी है हमें बनना भी है और बन कर अपने जीवन में उसको experience भी करना है ready or not, बताये, ready, इसको करना ही है, the third power, most beautiful and scientifically proven power, the power to transform any energy into any kind of energy, can you believe it, what you are going to see is something that has been very well proven by science, आप देखिये, कि Dr. Masaru Emoto, आप लोगों ने में से बहुत लोगों ने का नाम सुना भी होगा, he is one of the famous Japanese scientist, he has conducted his most beautiful experiments on mind power, most beautiful experiments and this is what he did, he said, emotions, energies and vibrations can change the physical structure of water, उन उने केवल नॉर्मल वाट को लिया और उस वाट को बार बार केवल तीन दिन के लिए ये energy दी, कि you are ugly, you are ugly, you are ugly, these are all experiments which are very clearly available on the internet, in all the scientific journals like Nature, like EPLOS, all the journals these experiments are available और इसको हम लोग अपनी जिंदगी से रिलेट करेंगे, दूसरे उसी वाट को उन्होंने ये greeting दी कि I am thankful to you because you are satisfying me, दो दिन ये लगातार पानी को energy देने के बाद उन्होंने blinded experiments के अंदर उनके crystals को examine किया, तो can you believe it, what was the crystal structure in this and what was the crystallization in this particular group, this was unbelievable and this triggered the series of experiments, उसके बाद उन्होंने उस water को अलग अलग प्रकार की energy radiate करनी आरम की and this is what he saw, जब हम पानी को thank you की feeling देते हैं तो पानी इस प्रकार से crystallize हुआ, जब हम wisdom की देते हैं, truth की देते हैं, eternal feeling देते हैं, peace की, angel की, I love you की, तो पानी अलग अलग forms of crystallization लेने लगा, लेकिन जब पानी को negative emotions दिया गया, की you are a fool, polluted water लिया गया और evil का thinking दिया गया, you make me sick, ऐसी energy दिया गया, तो पानी crystallize होने की बजाए, अलग-अलग distorted forms के अंदर crystallize होने लगा, just by the power of your mind, the energies that you are creating, he could change and crystallize the water into most beautiful structures also, and that is why Dr. Masaru Emoto said that by holding the intention of peace towards water, by thinking, by speaking and by acting with the intention of peace towards water, water can and will bring peace to our bodies and to the world, अगर पानी crystallize हो सकता है, अगर पानी को हम energize कर सकते है, तो क्या हमारी मन की शक्ती बाकी चीजों को energize कर सकती है नहीं, कर सकती है नहीं, बताईए, सभी लोग, कॉन-कॉन कैसे नहीं कर सकती, कर सकती है, and that is the energy that is radiating है, आप देखिए, when these experiments were further carried out, जब उसी चावल के दाने को केवल दो दिन के लिए, same bottles के अंदर रखे, same temperature के अंदर, एक food item को love की feeling दी गए की, thank you so much, you are satisfying me, आप मेरे मन को और मेरे शरीर दोनों को trip कर रहे हो, और दूसरे उसी चावल के दाने को hate की feeling दी गई, की you are negative, this is bad, this is poorly cooked, this is what happened to the rice, can you believe it, this is what happened to the rice, when these experiments of mind, were further extrapolated to nature, तीन पौधो को, same प्रकार के temperature के अंदर, same प्रकार के structure के अंदर, same प्रकार का पानी, same प्रकार की खाद दी गई, लेकिन एक plant को ignore कर दिया गया, एक plant को एक ही emotion दिया गया, की I hate you, I hate you, I hate you, और एक plant को दिया गया, I love you, and you can see, this was the difference between all the three plants, the one which was ignored, started dying, plants भी die, garden भी destroy हो जाता है, लेकिन जब हम अपने mind power द्वारा उसको positive energy दिया गया, तो वो plant भी positively flourish करने लगा, the thought power, when these thought power were extended on a larger scale, in a big experiment in a city like Washington, what happened, you would be shocked to hear that, in 1993, 4000 people who practice meditation in Washington DC, for 10 minutes every day, for 6 weeks, they aimed to reduce the violence, उनका किवल एक mind के अंदर thought दिया गया, की हम अपनी spiritual power द्वारा, इस city के अंदर एक ही thought generate कर रहे हैं, की the violence is reducing, the violence is reducing, और ये power पूरी city के अंदर हम एक छत्र की तरह है, एक cloud की तरह में emit करेंगे, so, a powerful influence on a larger level of consciousness, and scientifically proven, it worked, there was a decrease of 23.3% in crime in those 6 weeks, and they extrapolated, that if a permanent meditation installation was made, it would reduce rapes, homicides and assaults by 48%, यानी 50% decrease in the crime in a city, just by your mind power. And we thought, our mind has no power. Why? Because we have never tried to utilize that power. Today, I must say, that in a day, we have 1440 minutes. 1440 minutes. And can we, can we just take 5 to 10 minutes for our own selves? केवल 10 minutes हम अपने लिए निकाल सकते हैं? पॉसिबल और नॉट बताईए? 1440 minutes में से हम भागते रहते हैं, उसमें से हम केवल 10 minutes अपने जीवन के अंदर निकाले? पॉसिबल और नॉट बताईए? 10 गंटे हम जो काम करते हैं, हर गंटे हम 1 minute पहले हम silence रखेंगे, और अपने mind के अंदर positive power डालेंगे. रिगार्ड बदल सकता है, अगर मेरे mind के अंदर केवल 1 minute के अंदर मैं अपनी consciousness को वही energy देता रहता हूं, मुझे करना है, I can do it, I can have a consciousness of being a very pure, very powerful and very very purposeful soul. हर आत्म को शांती, सुख की अनुभूती मुझे अपने mind से create करनी है, can't I start healing my own self, can't I start healing my food also, this is what we do, अब हम भोजन खाने जाएंगे, lunch time हुआ है न, तो भूख सबको लगेगी, तो भोजन जैसे ही सामने आएगा, पानी जैसे ही सामने आएगा, तो सीधे उठाकर खाएंगे, दो मिनिट उसको दृष्टी देकर खाएंगे, बताएंगे, कैसे खाएंगे, देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, जब हम मंदिर में जाते हैं और हमको चर्णा मृत मिलता है, चर्णा मरित मिलता है simple पानी होता है कुछ नहीं होता लेकिन उसको लेके ऐसे रख लेते हैं और लेके ना केवल ऐसे रख लेते हैं और ऐसे भी लगा लेते हैं ताकि एक भी बून नीचे नीचे गिरे और ना गिरे ना गिरे केवल पानी है what makes the difference it's the vibrations and the energy that energizes that water अगर ऐसा उस पानी के अंदर हो सकता है तो क्या हम अपनी प्योर और पॉजिटिव माइंड पावर द्वारा देली अपने पानी और खाने को एनरजाईस कर सकते हैं कर सकते हैं नहीं या केवल माउंट आबू में करेंगे घर जाकर फिर ताम नहीं मिलेगा तो आज के बाद तीसरी exercise जब भी हम जाएं जहां पर भी हम जाएं पानी लिये बिना सोचे समझे उसको अपने मूँ में नहीं डालना जैसे लिया उसको सामने लिया and this is a pure pure positive soul के द्वारा ये energy हमारे द्वारा निकल रही है और ये इस पानी के अंदर feeling of love, feeling of healing and feeling of peace इसके अंदर जा रही है and this water is getting crystallized to give me lot of energy ऐसी energy जब आप बोजन और पानी दोनों के लिए इमिट करेंगे तो थोड़ा भी खाएंगे तो आपको शक्ती और मन की शांती शरीर की शक्ती और मन की शांती अनुभव होने लगेगी ऐसा नहीं की time नहीं है हमारे पास time है केवल मन के attitude और मन के संकल्पों की जरूवत है देखा इतनी शक्ती है तो घर के अंदर भी जब हम इस practice को use करेंगे तो आम देखेंगे इतनी खुशी और शांती हमारे जीवन के अंदर आती जाएगे next next power very beautiful power power to heal we all need this healing power कल से हम लोग सुन रहे हैं as doctors we are healers but आज जो हम job करते हैं we are just treating and healing the body हम शरीर के लिए ही दवाई देते हैं शरीर का ही इलाज करते हैं और शरीर जब खत्म हो जाता है हम समझते हैं शरीर खत्म हो गया और अब ये व्यक्ति dead है इसको जला दीजिए और दफना दीजिए लेकिन हमने कभी भी मन की शक्ति को healing energy के प्रकार से यूस नहीं किया and you would be surprised as I was when we research that our mind has immense healing power immense healing power I will put forth three most beautiful and wonderful experiments in front of you very powerful which you can use in your life also one of the most beautiful experiments was carried out as old as in 1989 in a group of breast cancer women in Sanford University, California they took a group of 30 patients of breast cancer 30 patients उनमे से 3rd stage cancer के अंदर 20 patients से they divided those patients into two different groups the first group was a normal therapy and the second group was mind power healing in addition to normal therapy and also meditation and after 6 weeks of giving them full normal therapy with mind power you would be surprised in a group which was randomized to the group which was meditating there was doubling of the life span in patients and there was almost 50% complete healing in those patients who were using the power of meditation can you believe it? can you believe it? the scientist who was carrying out these experiments was Dr. David Shielder and while carrying out these experiments he himself suffered from bladder cancer he himself suffered from bladder cancer and ultimately after therapy it was decided की इसको भी operation की जरुवत पड़ेगी it was a biopsy proven bladder cancer when he was being taken up for surgery two weeks before that three weeks before that he thought that let me also use the same power of meditation on my own self for three weeks in addition to the therapy he continuously practice meditation in his life very powerful and he continuously use this thought that yes those vibrations are coming and healing my cancer and when he went for the pre-biopsy you would be surprised that it turned out to be negative for cancer negative for cancer his biopsy the pre and the post was sent to seven universities in US and everybody reported positive in the first and negative in the second and this is where he went on to write a beautiful book where he mentioned that the healing does not start outside healing starts where? कां से होगी? inside अगर मेरा मन ये द्रिडता कर लेता है की मुझे हील होना है तो वो healing आ जाती है and the icing on a cake one of the most beautiful descriptions I've come across in my life was of this beautiful old man Mr. Stamatis Moratis he was a Greek war veteran a Greek war veteran who was diagnosed in 1976 as suffering from terminal lung cancer ये Greek war veteran थे जो उस में रहते थे इंको diagnosed किया गया terminal lung cancer से and he was given by Harvard University 9 months to live so he thought की let me go back to my town why? the reason he went back to his town was because the funeral in USA used to cause 150 dollars at that time and his town would have caught it somewhere around about only 20 dollars so he said की अगर खतम भी होना है मरना भी है तो मैं अपने देश मेही जाकर अपने टाउन मेही जाकर मैं अपने शरीर को त्यागोंगा ताकी मेरा पैसा भी बचे और मैंको सुकून भी मिले so he went back to his town which was known as the town of Ikari where the funeral would cost less where he went back he started reconnecting to his faith and started meditating he connected to his old friends he started planting vegetables and he wrote in his experience that I am planting vegetables so that the next generations can be benefited with this one month passed two month passed three, four, five, six he started feeling better he could not understand he was a simple man he kept on working a year passed a decade passed those orchards which he had plant started giving fruits it was 25 years he was still living and he thought that my God doctors told me that I have only nine months to live but it's 25 years and I am still living I am feeling very good I am almost healed मैं वापस अमेरिका जाता हू अपने बूचर से पूशता हू why this happened he went back to America back to the same Harvard University just to find कि जो doctors इंको treat कर रहे थे वो खुद अपने शरीर को त्याग चुके थे they were all dead and he again came back this is all on the record this is all on the record you would be surprised and he again came back and this gentleman died at the age of 102 102 and that is why that most beautiful town that most beautiful town was labeled as the island where people forget to die when this was analyzed by the scientist they were surprised to see he connected to his faith he was being happy he ate a natural vegetarian diet he didn't have money but he was being natural उनके अंदर इच्छा थी he forgot his illness he forgot that he was ever ill and that is what we experience here आपने दादी जान की से आप मिले है 102 years still meditating still powerful अभी इस वकद भी वो UK के अंदर है healing people and naturally healing her own self बिमारी आती है सवे रे बिमारी होगी doctors कहेंगे ये करना पड़ेगा वो कहेंगे doctors अपना काम करते है मैं meditation के द्वारा बैठकर and evening she is there in the meditation session what is this power? this is the power of mind तो अगर ये लोग कर सकते है तो हम as doctors या अगर हम doctors नहीं भी है तो हम as human beings क्या healing energy create कर सकते है नहीं? कर सकते है नहीं? या patient को बोलेंगे तुमारे पास केवल 4 दिन है या एक हफता है या एक महिना है या कल तक भी नहीं है not possible अगर हम ऐसी positive energy emit करेंगे healing vibration इतनी strong हमें केवल अपने संकल्प को सिध करने के लिए दो चीजों की आवशकता है लिख कर जाएगा अपने copy, अपने pen, अपने जीवन, अपने मन के अंदर केवल दो चीजों की आवशकता है अगर हम किसी चीज को happen करना चाहते है अगर हम उसको चाहते हैं कि वो चीज हमारे सामने हो जाए पहली चीज है दृड़ता yes, it will happen और दूसरी चीज है purity of thoughts अगर मेरा संकल्प दृड़ है लेकिन उसके अंदर purity नहीं है it will never happen और even if it happens it will be by chance लेकिन अगर मेरा संकल्प दृड़ भी है और pure भी है we will naturally make it happen and that is why we must understand that as doctors, as medical persons sitting here, आज हमारे जीवन में ये बहुत आवशकता है कि हम अपने जीवन में इस energy को create करते जाएं अपने अंदर ये healing vibrations generate करते जाएं और लास जो बहुत beautiful power हमारे mind की that is power to communicate what do we do in meditation we communicate September 2014 September 2014 what we were doing for years and years and decades and thousands of years it was first time documented by the scientist जो हम हजारों सालों से कर रहे थे वो हमारे scientist ने first time September 2014 में document किया Paris के अंदर एक व्यक्ति को बिठाया और एक व्यक्ति को इंडिया के अंदर बिठाया उनके brain waves को उन्होंने study किया जो इंडिया के अंदर व्यक्ति था उसको कुछ thoughts अंदर इमिट करने के लिए उस Paris वाली व्यक्ति के लिए इमर्ज करने के लिए उसको कहा गया जैसे thoughts like hello, thoughts like goodbye, Italian उसने अलग अलग प्रकार के thoughts अंदर generate किये the experiment was randomized and the same brain waves what were generated in this person were generated and translate, these are actual pictures were generated and translated in a person who was sitting in Paris doctors went ahead and said that this is easily possible, this is one of the most famous journals PLOS 1 where this whole experiment is documented और उनके क्ली कहा कि brain to brain communication is easily possible, आप अगर नहीं भी जानते हैं अपने thought power द्वारा आप किसी भी व्यक्ति के लिए जो thoughts emit करते हैं उसकी brain waves उसके अंदर automatically generate होने लगती हैं, हम अपने spirituality से automatically जानते हैं, that it is not just brain, but it is mind to mind communication जिसको हम कहते हैं telepathic communication आप लोगों में से कितनों के साथ हुआ है कि मैं किसी को याद कर रहा था और सबके साथ हुआ है अरे मैं अभी तो याद कर रहा था, I just picked up the phone and your phone is ringing आपका phone ring करना अरंभ हो गया why मैं सोच रहा था और आपने ये खाना बना लिया I was just thinking this happens मैं आपको याद कर रहा था कि मैं आपके आऊ और देखा आप मेरे गेट पर खड़े हूँ है, every time this is happening why, why is this happening, because अगर हम आज इस दुनिया के अंदर बैठे हैं यहाँ पर हम कोई energy generate करते हैं तो वो energy, जिस व्यक्ति के लिए generate करते हैं, उससे हमारी frequency automatically, क्या होगी connect हो जाएगी, match कर जाएगी, अगर हमारे अंदर powerful thoughts हैं, और कोई दूसरा receiver है, उसके thoughts weak हैं, तो connection होगा, हमारे powerful thoughts, उसके पास receiver के अंदर emit होने लगेंगे and that person will start feeling good आज बहुत अच्छा लग रहा है, somebody is giving me positive and powerful vibrations अगर कोई व्यक्ति, मैं किसी व्यक्ति के लिए negative thoughts emit करता हूँ, और दूसरा व्यक्ति किस साथ मेरी frequency match होती है, हमको यह feeling आती है आज बहुत खराब लग रहा है, कोई यसी बात ही नहीं है, but I am feeling very low very down, why, because हमारी frequency match हो रही है, this is the power of our thoughts और मैं आप से पूछू कि अगर हम अपने मन के अंदर इतनी ज्यादा powerful energy generate करें अपने मन के अंदर positive energy generate करें, तो हमारे को किसी के साथ, अगर communication हो भी तो उसमें risk रहेगा या benefit रहेगा बताये, benefit रहेगा हम कोई भी व्यक्ति के साथ communicate करेंगे, that person will start feeling the energy और जैसे हम लोग किसी व्यक्ति के साथ communicate कर पाते हैं, क्या ऐसी ही communication Paramatma के साथ possible है अगर हम भी एक pure soul, हम भी एक divine soul है, और Paramatma भी pure और divine soul है तो अगर हम दोनो same energy meditation के अंदर communicate करें, तो communication possible है या नहीं, अगर उस communication में possibility हो जाएगी या communication हो जाएगा तो energy कहां से कहां flow करेगी कहां से कहां flow करेगी हमारी तरफ से उधर या उधर से इधर आएगी from higher to the lower level it will automatically start flowing, automatically start flowing, और दूसरी बात मैं आपसे पूछता हूँ, दूसरी बात कि किसी को याद करने के लिए, किसी को याद करने के लिए, सबसे पहले हमें क्या करना पढ़ता है, सबसे क्या करना पढ़ता है हां, क्या thought करना पढ़ता है, very good, और visualize करना पढ़ता है और simple language में बताईए हां, अच्छा चलिए, आपकी बात को क्योंकि समय थोड़ा सब बचा है, आपकी बात को अगर हम एक line में बोलें कि कि किसी को याद करने के लिए उसके बारे में सोचना पढ़ता है ये बात सही है नहीं, agreed हां, अगर मैं आपको कहूँ, आप सब यहाँ पर बैठे हैं आप सब यहाँ पर बैठे हैं हम केवल 30 सेकंड की एक exercise करेंगे, सब सीधे होकर relax होकर बैठ जाए, relax and सीधे होकर, आखे खुली हुई, उसके बाद बढ़िया सा भोजन भी आपको मिलेगा है ना तो बिल्कुल relax होकर हम लोग बैठ जाए हम relax होकर बैठ कर एक बात कहते हैं कि हम सब लोग यहां से silently उठे, इस रूम से बाहर निकले, जो जो मैं कहूँगा हम बैठ गए और हम अपने घर पर पहुंच गए घर का दर्वाजा हमारे सामने है उस दर्वाजे को हम कोलते हैं और अपने घर के अंदर एंटर हुए हम लोग दर्वाजा हम देख रहे हैं अपने बेडरूम को भी हम देख रहे हैं हमारे घर में जो हमारे सम्बंधी हैं, हमारे बच्चे हैं, हमारे मावाप हैं, हमारी वाइफ, हमारे हस्बेंट जो भी हैं, उनको हम हलो कहते हैं अपनी किचन में जाएए, एक एक ग्लास पानी पीजिए और पीकर फिर वापस आजाएए, दर्वाजे को बंद करिए अपनी अटेंची फिर उठाईए फिर स्टेशन पर या एरपोर्ट पर आईए उसके अंदर बैठेए अपनी सीट पर वापिस आप आबू रोट पर पहुंच गए है बस या काड़ी के अंदर बैठे उपर आए ग्यान सवरोवर में एंटर किये अपने रूम के अंदर जाईए समान को वापिस छोड़ दीजिए जिस रूम में आप रह रहे हैं और फिर इस हॉल में आकर बैठ जाईए कौन-कौन गया था अपने घर कौन-कौन गया था कौन गया था आप तो यहां बैटे हुएं कौन गया था कौन गया था माइं गया था कर दूब है खारे कई जाने की जरूरत नहीं आप तो यहां बैठे हूँ हैं आपने क्या किया माइं को कंटिनुवसली एनर्जी देनी चालू करी उसके माइंड को फॉट्सको ड्रेक्ट कर दिया ड्रेक्ट कर दिया कि तू ऐसे कर ऐसे कर ऐसे कर वो उठा फटा फट यहां से नीचे पहुंचा ट्रेन में भी बैट गया एरोप्लेन में भी बैट गया आपको पूरा रास्ता खुला मिल जाए आपको सुपर सॉनिक जेट भी दे दिया जाए तो आप स्पीट से जा सकते हैं वहां पर आवरफुल जेट है कि पांच सेकेंड दस सेकेंड के अंदर यहां से वहां पहुचकर ना किवल सब को हलो कह दिया बेड्रूम बातरूम सब देखाया पानी भी पे लिया और फिर वापेस जर्नी करके यहां पर आ गया क्यों आया क्योंकि हमारे मन के अंदर इतनी शक्ति है तो ऐसे ही हम temptation करें तो meditation नहीं होता meditation है क्या this is meditation पर्मात्मा के बारे में सोचना उसके बारे में जानना जो आपका session अभी शायद नहीं हुआ होगा कितना simple है लेकिन सब चीजों का आधार क्या है कौन सी power है कौन सी power है mind power या soul power या consciousness power या being power जो भी नाम आप उसे देना चाहे जो भी नाम देना चाहे तो आप जब यहाँ पर आज आए हैं तो हमें समझना होगा कि meditation is a loving and a intellectual communion यह दो शब्द ध्यान रखेगा कोई भी संबंध का आधार कोई भी संबंध का आधार ध्यान से सुनिये मेरी बात आकरी बात कोई भी संबंध का आधार जरुवत होना चाहिए मतलब होना चाहिए या प्यार होना चाहिए क्या कहते हैं बताए प्यार होना चाहिए थोड़ी सी आवाज आई पूरी आवाज आई नहीं हां कौन-कौन कहता है थोड़ी सी जरुवत भी होनी चाहिए हां अगर अच्छा देखो नैच्रल बात है कि जहां पर प्यार है वहां पर नैच्रली विश्वास आ जाता है और जहां पर विश्वास है वहाँ पर अधिकार automatically आ जाता है जरुवते automatically पूरी हो जाती है तो आज अगर आप लोगों से एक बात हम पूछें आप लोगों से एक बात हम पूछें honestly answer करिएगा और जीवन की सारी problem solve हो जाएगी कि परमात्मा को आज हम जरुवत के अधार पर याद करते हैं या प्यार के अधार पर याद करते हैं और अश्च नहीं करना परमात्मा कहता है कि तुम मेरे साथ business क्यों करते हो तुम तो मेरे बच्चे हो अगर मैं अपने पिता के पास जाकर कहूं कि मैं तो cardiologist हूँ आप मेरे लिए ये कारे करो तो मैं आपको इतने रुपे दूँगा अच्छा लगेगा संबंधों में business नहीं आता है अगर परमात्मा पिता को आप सहज रूप से याद करो तो Automatically वो कहेगा कि तुम मेरा है मेरा प्यारा बच्चा है और हम कहें मेरा पिता मेरा बाबा है मेरा प्यारा शिव बाबा जो point of light है उसे दिल से याद करेंगे तो पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ वो कहेगा मैं तेरी सब लाइफ को बहुत सहज रूप से चलाओंगा कोई भी दिक्कत तुझे लाइफ में नहीं आएंगी तब हम कहते हैं कि परमात्मा को अपने जीवन में स्पेर वील की तरह यूज नहीं करना चाहिए परमात्मा को स्टेरिंग वील की तरह यूज करना चाहिए तो कैसे यूज करेंगे आज के बाद परमात्मा को बताईए लेकिन उसके लिए उसके लिए परमात्मा से संबंध जोड़ना आवश्चक है ऐसा नहीं हो कि वो ही चकर हमारा चलता रहे कि हमारे पास समय ही नहीं है और अंत में एक बात सुना कर अपनी वानी को विराम देता हूँ कि एक बहुत बढ़िया बात कि एक संथ बैठा हुआ था एक नदी के किनारे और वो पूरे दिन देख रहा था कि नदी बह रही है बह रही है बह रही है तो कुछ लोग आते उसे देखते और देखकर कहते कि पता नहीं क्यों बैठा हुआ है एक व्यक्ति ने बोला शाम को जब वो आया कि महात्मा जी आप क्या कर रहे हैं तो उसने का बेटा मैं नदी बह जाने का इंजार कर रहा हूँ कहते हैं आप जिंदगी में चाहते क्या हैं तो उसने का मैं इस नदी को पार करना चाहता हूँ तो उसने का आपार कर लिजिये उसमें क्या बात है तो उसने का नहीं नदी पहले पूरी बह जाए तो मैं पार करूँगा तो उसने का आप इतने बड़े महात्मा यह कैसी मुरक्ता वाली बात कर रहे है ऐसा हो सकता है कि नदी पूरी बह जाए उसके बाद हम इसको पार आप पार करेंगे आपको अभी ही पार करना पड़ेगा तो उस महात्मा ने बोला कि बेटा तुम लोगों से ही सीखा है मैं तुमको रोज बोलता हूँ कि परमात्मा के लिए अपने लिए अपने जीवन में समय निकालो पर तुम कहते हो थोड़ा और समय बीच जाए थोड़ा और समय बीच जाए थोड़ा और समय बीच जाए बच्चे हो जाएं, बच्चों के भी बच्चे हो जाएं, बूडे हो जाएं, रिटायर हो जाएं तब हम परमात्मा को याद करेंगे तो परमात्मा को कभ याद करना चाहिए तो उस व्यक्ति को उन्होंने बहुत सुन्दर बात बोली कि तुम ऐसा करो परमात्ना को मरने से केवल एक दिन पहले याद करना तो उस व्यक्ति ने बोला हमें ये तो मालूम नहीं कि हम कब मरेंगे तो उसने का फिर परमात्ना को कब याद करो आज याद करो क्योंकि we are living in a world of uncertainty भौतिकता हमारा समान जो हमें खटा करते हैं वो समान यहीं पर रह जाएगा लेकिन हमारे कर्मों का समान हमारे संसकार हमारे जीवन के मुले हमारे साथ जाएंगे हमारी मारूती, हमारी मॉजडी, हमारे धन, हमारे धौलत ये हमारे साथ नहीं जाएगा केवल हम हमारी आत्मा जब जाती है अपने संसकार अपने जैसे सुना ना वो सीडी के अंदर अपने संसकार ले जाती है तो क्या आज हम अपनी सीडी के अंदर कुछ समय के लिए अपने इस जीवन के लिए अच्छे संसकार, अच्छी values और परमात्मा का प्यार भरने के लिए तयार है या नहीं बताईए अवाज है नहीं आती है अभी भी नहीं या और lecture चाहिए है करना पड़ेगा ना करना पड़ेगा तो इसको जरूर करिए अपने जीवन को सुखद बनाने के लिए अपने मुमेंट को सुखद बनाने के लिए दस लेक्चर सुनने की जरूरत नहीं है केवल यहाँ पर सुनकर परिवर्तन करने की जरूरत है वो चाबी जो है न उसको गुमा दीजे आज ओन कर दीजे उसको कि हाँ आज मुझे इस चीज को करना जरूर है तो जीवन में सुकून और शान्ती का अनुभव होने लगेगा ठीक है तो अब ऐसे प्यारे परमपिता परमात्मा की याद में हम बैठे दो मिनिट आखे खोल कर बैठे तो मन का भोजन हम लोग यहाँ पर ग्रेन करके जाएंगे शान्ती में उठकर आज बढ़िया ब्रहमा बोजन आपके लिए तयार है पानी भी वहाँ पर मिलेगा तो खाने से पहले क्या करेंगे सब लोग एनरजाइस करेंगे और नहीं एनरजाइस करेंगे प्यूरिफाइट तो है है अपने हिसाब से पानी और खाने जो भी चीज मेरे मुँ में जाएगी उसको एनरजाइस करेंगे scientifically proven है spiritually हम जानते हैं तो क्यों नहीं करेंगे तो इसको हम लोग जरूर करेंगे तो आज हमने powers of mind के बारे में जाना लेकिन यह मन क्या है why should as a scientist I believe and understand कि I am a soul उसके बारे में कभी हम scientific evidence के बारे में आगे बात करेंगे अब हम दो मिनिट उस प्यारे परमपिता के बारे में सोचेंगे और सोच कर शान्ती के अंदर यहां से उठेंगे Thank you so much से मेरी मुशकिले बड़ी है यह मुशकिलों से कह दो मेरा खुदा बढ़ा है आती है आनि' या तो कर उनका खैर मक्दम आती है आनि早ो कर उनका खैर मक्दम तूफा से ही तो लड़मे खुदा ने तुझे घड़ा है ये मत कहो खुदा से मेरी मश्किले बड़ी है ये मश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा है मेरा खुदा बड़ा है मेरा खुदा बड़ा है